वायर वूंड resistors कई डिजाइनों में आते हैं। उनकी पावर और करंट रेटिंग काफी अधिक होती है। आप देख सकते हैं कि यह काफी साधारण डिजाइन है। एक सिरेमिक कोर पर तार लिपटा है, फिर उसे इंसुलेशन की पतली परत से ढक दिया गया है। मोटाई, लंबाई और मटेरियल से निर्धारित होता है कि रेजिस्टेंस क्या होगा। यह वाला 50 वॉट्स और 2 ओम का है। कुछ सीमेंट के साथ सिरेमिक ब्लॉक में दबे होते हैं, लेकिन इनके अंदर बस सिरेमिक कोर के चारों ओर रेजिस्टिव नाइक्रोम वायर की कॉइल लिपटी होती है और दो एंड कैप्स जुड़े होते हैं। इनका प्रयोग ऐसी जगहों पर होता है जहां ऊष्मा बहुत अधिक हो, क्योंकि सीमेंट और सिरेमिक परतें तार को सुरक्षित रखती हैं। इसकी रेटिंग 10 वॉट्स और 10 ओम्स है। इस डिजाइन का एक और आम उदाहरण है जिसमें एल्यूमिनियम केसिंग का प्रयोग होता है। इससे अधिक मात्रा में ऊष्मा निकलने में मदद मिलती है। ये उभार सतह का क्षेत्रफल बढ़ा देते हैं, तो resistor से अनावश्यक ऊष्मा आराम से निकल जाती है। केसिंग में छेद है जिससे हम इसे सतह पर फिर कर सकते हैं। अंदर दो इलेक्ट्रिकल कनेक्टरों के बीच सिरेमिक कोर पर रेजिस्टिव नाइक्रोम वायर की कॉइल होती है। आमतौर पर इसके चारों ओर किसी तरह का इंसुलेशन होता है। फिर इसे मेटल हाउसिंग में बंद कर दिया जाता है जिसकी एंड कैप रेजिन की होती है। इसकी रेटिंग 10 वॉट्स और 33 ओम्स है। सरफेस माउंट डिवाइस resistors कई आकारों में उपलब्ध हैं। कुछ इस तरह के इतने छोटे होते हैं कि इन्हें देखने के लिए माइक्रोस्कोप की जरूरत पड़ती है। इनका निर्माण बहुत आसान होता है। आमतौर पर हर सिरे पर इलेक्ट्रोड के साथ सिरेमिक बॉडी होती है। ये रेजिस्टिव मटेरियल की पतली परत से जुड़े होते हैं और एक इंसुलेटिंग सुरक्षा केसिंग से ढके होते हैं। कैप पर मेटल कनेक्टर होते हैं। रेजिस्टिव मटेरियल पर लेजर से खांचा कटा होता है। इसका कारण इलेक्ट्रॉनों के प्रवाहित होने का क्षेत्र कम हो जाता है और रेजिस्टेंस बढ़ जाता है। ये हाई टॉलरेंस प्रदान करते हैं, लेकिन power rating बहुत कम होती है। इसमें ऊपर कुछ संख्याएं दी हुई हैं जो रेजिस्टेंस का मान दिखाती हैं। तीन डिजिट वाले वर्जन में पहली दो डिजिट वैल्यू यानी मान दिखाती है और तीसरी डिजिट मल्टीप्लायर है या बताती है कि मान के आगे कितने शून्य होंगे। उदाहरण के लिए ये दो चार शून्य दिखा रहा है। पहली दो डिजिटल 24 और इसमें एक से गुणा करेंगे तो यह 24 ओम resistor है। यह एक शून्य एक है तो 10 में से 10 गुणा करेंगे तो 100 ओम्स होता है। यह एक आठ तीन दिखा रहा है तो 18 का गुणा 1000 से करेंगे यानी 18 किलो ओम। चार डिजिट कोड में पहली तीन डिजिट वैल्यू दिखाती है और अंतिम डिजिट मल्टीप्लायर है।
इसमें एक शून्य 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 लिखा है। सौ का गुणा एक से करेंगे, इसका अर्थ है कि यह सौ ओम resistor है। इसमें तीन पाँच शून्य दो लिखा है तो यह पैंतीस किलो ओम resistor है। कभी कभी वैल्यूज के पहले या बीच में आर लिखा होता है। यह दशमलव की जगह बताता है तो यह आर छप्पन resistor शून्य दशमलव पांच छह ओम्स का है। यह सैतालीस आर फाइव resistor सैतालीस दशमलव पांच ओम्स का है। हमें ऐसे resistor भी मिलेंगे जिसमें तीन डिजिट के अंत में एक अक्षर यानी लेटर होता है। हमें इन वैल्यूज को टेबल में देखना होगा। पहली दो वैल्यू को ढूँढने से शुरुआत करेंगे। इस केस में 26 जो एक सौ बयासी है और फिर लेटर ढूंढेंगे जो सी है, जिसका अर्थ है 100 से गुणा। तो यह resistor 18200 ओम्स का है। यह वाला 60 Z दिखा रहा है। पहले 60 देखेंगे जो 412 के बराबर है और Z मतलब शून्य दशमलव शून्य शून्य एक से गुणा करना, जिससे शून्य दशमलव चार एक दो ओम्स प्राप्त होते हैं। पोटेंशियोमीटर्स के डायल की सहायता से रेजिस्टेंस बदल सकते हैं। हमारे पास साधारण पोटेंशियोमीटर है जिसका प्रयोग वॉल्यूम कंट्रोल जैसी चीजों में किया जा सकता है, और फिर कुछ सटीक यानी प्रिसीजन वाले होते हैं जिनका प्रयोग इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को ट्यून करने के लिए किया जाता है। इसमें तीन टर्मिनल हैं। अंदर दो एंड पिन्स के बीच एक रेजिस्टिव ट्रैक है और ट्रैक की सेंटर पिन से एक डायल जुड़ा हुआ है। डायल घुमाने से इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह की दूरी बढ़ जाती है और रेजिस्टेंस बढ़ जाता है। हम इसे विपरीत तरीके से भी कनेक्ट कर सकते हैं। किसी अन्य resistor की तरह ही हमें रेजिस्टिव ट्रैक की दोनों एंड पिन्स के बीच वोल्टेज ड्रॉप मिलेगा। तो सेंटर पिन से कनेक्ट करने पर हम रेजिस्टिव ट्रैक का केवल एक हिस्सा प्रयोग कर सकते हैं, जिससे वोल्टेज ड्रॉप का भी कुछ हिस्सा ही प्राप्त होगा। इस पिन से हम आउटपुट वोल्टेज नियंत्रित कर सकते हैं। इसके अलावा सेंटर पिन और एक एंड पिन का प्रयोग करके रियोस्टेट बना सकते हैं। अब कुल वोल्टेज ड्रॉप इन दोनों बिंदुओं के बीच होगा। तो इस तरह से हम सर्किट में करंट नियंत्रित कर सकते हैं। इस कंपोनेंट के सामने एक नंबर होता है जो अधिकतम रेजिस्टेंस बताता है। इसमें एक के लिखा है तो एक थाउजेंड ओम्स है। यह 500 के दिखा रहा है तो यह 500,000 ओम्स है। लेटर इसका प्रकार दिखाता है। बी बहुत आम है, इसका अर्थ है कि रेजिस्टेंस का बदलाव लीनियर है, लेकिन लोगैरिथमिक प्रकार भी उपलब्ध है। इन छोटे वर्जन्स में तीन डिजिट के नंबर हैं। पहले दो मुख्य नंबर हैं और तीसरा बताता है कि कितने शून्य लगेंगे। उदाहरण के लिए यह वाला एक शून्य एक है, इसका मतलब है कि 10 के आगे एक शून्य लगेगा, तो यह 100 ओम resistor है। यह अधिकतम रेटिंग है। यह वाला दो शून्य चार दिखाता है, तो यह दो लाख ओम्स है।
रियोस्टैट्स का प्रयोग सर्किट में करंट नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। करंट आमतौर पर बहुत अधिक होता है, इसलिए कंपोनेंट का आकार भी बड़ा है। यह लोड के साथ सीरीज में कनेक्ट होते हैं। जब तीन या चार उपलब्ध हों, तब भी हम एक बार में केवल दो टर्मिनल्स का प्रयोग करते हैं। कम करंट वाले सर्किट में रियोस्टैट की जगह पोटेंशियोमीटर का प्रयोग कर सकते हैं। रियोस्टैट में रेजिस्टिव वायर का प्रयोग होता है, जो इंसुलेटिंग सिरेमिक कोर के चारों ओर लिपटा होता है। कोर आमतौर पर आर्क या सिलेंडर आकार के होते हैं। आम तार में जितनी आगे जाती है, इलेक्ट्रॉनों को तार से प्रवाहित होने के लिए उतना ही आगे जाना पड़ता है और रेजिस्टेंस उतना ही अधिक हो जाता है। हम देख सकते हैं कि इसमें कॉइल से कनेक्शन बनाने के लिए स्लाइडिंग आर्म पर उठी हुई सतह का प्रयोग हुआ है और इसमें बदले जा सकने योग्य कार्बन ब्रश का प्रयोग हुआ है, जिसका सेंटर टर्मिनल से कनेक्शन फ्लेक्सिबल है। कंपोनेंट के एक तरफ हमें अधिकतम रेजिस्टेंस, अधिकतम करंट या अधिकतम power rating मिलेगी। Fusible resistors standard fixed value resistor जैसा ही दिखता है। यदि स्टैंडर्ड resistor को ओवरलोड कर दिया जाए तो उसमें आग लग जाती है, लेकिन यदि फ्यूजिबल resistor को ओवरलोड करें तो यह गर्म होता है और सर्किट ब्रेक कर देता है, पर इसमें आग नहीं लगती। यह एक resistor है, लेकिन सर्किट को सुरक्षित रखने के लिए फ्यूज का काम करता है। इसके अंदर हमें आमतौर पर एक सिरेमिक कोर मिलता है, जिसके चारों ओर एंड कैप्स के बीच रेजिस्टिव वायर लिपटा होता है। इसके ऊपर सुरक्षा के लिए अग्नि प्रतिरोधी रेजिन की परत होती है। तार फ्यूज की तरह काम करता है और गर्म हो जाता है, लेकिन एक निश्चित तापमान पर टूट जाता है और सर्किट ब्रेक हो जाता है। अन्य संस्करणों में तार की जगह मेटल एलॉय की पतली परत का प्रयोग होता है। करंट के पाथ को नियंत्रित करने के लिए इस परत में खांचा काटा जाता है। हम देख सकते हैं कि इसमें पांच बैंड्स हैं। अंत वाला सफेद है जो दिखाता है कि यह फ्यूजिबल resistor है। बाकी चार बैंड्स रेजिस्टेंस दिखाते हैं। हम इस चार्ट का प्रयोग करके रेजिस्टेंस का मान पता लगा सकते हैं। पहला पीले रंग का है जो चार के बराबर है। दूसरा बैंड बैंगनी है जो सात है। तीसरा काला है जो एक के बराबर है। सैतालीस में एक से गुणा करने पर सैतालीस ओम्स होते हैं। चौथा बैंड सुनहरा है जो प्लस या माइनस पांच प्रतिशत होगा। यह सैतालीस ओम्स के लिए रेटेड है, लेकिन इसका मान चौवालीस दशमलव छह पांच से उनचास दशमलव तीन पांच ओम्स के बीच हो सकता है।